पेल और पेल, ये पेलने वाला पेल नहीं है।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है।
Hello Everyone, welcome to Padh Ke To Dekh. Padh Ke To Dekh में सभी प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत है। क्या हाल चाल, व्हाट्सअप? जल्दी से कमेंट सेक्शन में आ जाएंगे क्योंकि मैं एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ सारे बच्चों के लिए। जौन सी भी क्लास में हो, डजेंट रियली मैटर, सभी क्लासेस के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि रोज रोज बोलते हो ना ये शब्द। तो बच्चों मेरा नाम है Radhika Sehgal and I am your English educator. English पढ़ाती हूँ, English बोलते हैं हम लोग, English सीखने के लिए यहाँ मिल रहे हैं। तो फटाफट से बता दो कि अब तक के जितने सेशंस हुए हैं अच्छे लगे, नहीं लग रहे तो यार फीडबैक दो ना फिर कि मैम कुछ ये ऐसा ट्राई करो, कुछ नया चाहिए, बताओ कमेंट सेक्शन में। तो आज का टॉपिक है homophones. होमो मतलब होता है सिमिलर, होमो मतलब होता है सिमिलर, फोन्स मतलब साउंड। तो ऐसे शब्द जिनका उच्चारण यानी कि प्रोनाउंसिएशन तो सेम है, मतलब उनका बोलने का एकदम तरीका सिमिलर है, बट उनके मतलब अलग हो जाते हैं। तो आज का टॉपिक क्या है? Homophones, यानी कि similar sound but different meaning. ये तो डबल मीनिंग वाली बात हो गई, ये तो यार डबल मीनिंग वाली बात हो गई। तो आज हम लोग यही डबल मीनिंग वाले शब्दों को सीखने वाले हैं। रेडी हो तो जल्दी से थम्स अप फटाफट से कमेंट सेक्शन में। चलो आ जाते हैं। अ, तुम लोगों ने कभी सुना होगा ये, इनकी तो स्पेलिंग भी सेम है, इनकी तो स्पेलिंग भी सेम है। एक बाव होता है और एक बो होता है, एक बाव होता है और एक सर पे लगाने वाला बो होता है। एक होता है हमारा नॉट और एक होता है नॉट, दोनों ही नॉट नॉट हैं, है ना। अब मुझे कमेंट्स में बताओ कि तुम लोगों को ऐसे कौन-कौन से वर्ड्स पता हैं, जल्दी बताओ फटाफट से। बाय, टाटा, बाय बाय, खत्म। और एक हो गया बाय, ये दो हो गए। और कौन से ऐसे शब्द हैं, और कौन से ऐसे शब्द हैं जो तुम लोगों को पता है जिसकी आवाज तो सेम आती है बट यार मतलब अलग हो जाता है, कहना कुछ और चाहता था मतलब कुछ और निकल गया। तो जल्दी से बता दो ऐसे कुछ homophones जो तुम लोग रेगुलरली यूज करते हो। अ, मैंने कल यूज किया था, बताती हूँ। एक होता है सी, एक होता है सी। यार मैम आप ना कंफ्यूज कर रहे हो, अब सी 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 क्या कर रहे हो। एक होता है देखना और दूसरा होता है सी, नदी वाला सी। ठीक है, क्लियर है भाई?
तो आ जाते हैं पहले वर्ड पे, शुरुआत आपसे करते हैं। आप लोगों को बताना है कि ये क्या है। पिक्चर से खेलेंगे यार, मुझे ना मतलब बचपन में सिखाया था मेरे टीचर ने कि राधिका तू ना जब जब पिक्चर्स को देखेगी तेरा दिमाग बजेगा, तेरा दिमाग क्लिक करेगा कि अरे ये चीज मैंने देखी थी। क्योंकि हमारा जो सेंसरी नर्व्स का कुछ होता है ना, मतलब यार दिमाग का मैंने तो नहीं किया, मेडिकल नहीं लिया मैंने बचपन में, तो बचपन में सिखाया गया था कि दिमाग ना पिक्चर्स को अट्रैक्ट करता है, तो पिक्चर्स मतलब जब भी पिक्चर देखोगे आपको चीजें याद आ जाती हैं, तो इसीलिए मैं पिक्चर्स के थ्रू ज्यादा प्रेफर करती हूँ पढ़ाना। सो जल्दी से फटाफट से क्विकली मुझे बताएंगे, what do you see in this picture? A girls, क्या कहते हैं इसको? अरे यार ये तो सबको पता होगा, लड़कों को भी और लड़कियों को भी, कि ये क्या होता है। जहां पर आप अपने ट्राउजर्स पहनते हो, जहां पर लड़कियां स्कूल में स्कर्ट पहनती हैं या फिर जो भी पहनते हो, यहाँ पर जो लोअर क्या बोलते हैं, वेस्ट। एग्जैक्टली, ये हो गया वेस्ट। और ये क्या है? कचरा। व्हाट डू यू कॉल कचरा in English? Waste. You are a waste, तुम तो एकदम कचरा ही हो। कभी नहीं सुना यार, कभी नहीं सुना। तो ये क्या है? ये भी है वेस्ट और ये है वेस्ट। यार मैम दोनों ही तो वेस्ट हैं, स्पेलिंग अलग अलग हो गई और मतलब भी अलग है। ये वाला वेस्ट हो गया हमारा कमर। एंड आई एम एज्यूमिंग कि तुम लोग चीटिंग नहीं कर रहे हो, तुम लोग नोटबुक बना रहे हो। एक दिन ना सच में टेस्ट ले लेना मैंने, ठीक है, एक दिन सच में टेस्ट ले लेना है। तो वेस्ट होती है कमर, कमर जहां पर आप लोग कुछ भी पहनते हो, टाई करते हो। दूसरा हो गया है हमारा वेस्ट यानी कि कचरा। क फॉर कमर, क फॉर कचरा, W for waste, W for waste. पहला तो ये हो गया। अब आपका आज का टास्क क्या है? अब ऐसे मजे नहीं आएंगे ना, मतलब मैं पढ़ाऊं तुम सुन लो खत्म, नहीं ऐसे नहीं करेंगे। तुम लोगों को क्या करना है, होमवर्क मुझे सेंड करोगे याद से, बट होमवर्क है क्या, इन homophones पे सेंटेंसेस बनाओ, इन homophones पे सेंटेंसेस बनाओ, क्योंकि जब तक हम लोग अकेले बैठकर प्रैक्टिस नहीं करते हैं ना, तब तक हमारा दिमाग चलता ही नहीं है। And that's a logical fact. जब तक हम सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे हम भूल जाएंगे, एक से सुना दूसरे से निकाला, दिस वोंट वर्क, नो, लंबे टाइम तक ऐसे काम नहीं चल पाएगा। सो जल्दी से बताएंगे क्या आप लोग सेंटेंसेस बना पाएंगे? नहीं बना पाएंगे तो यार बता देना कमेंट्स में, उसमें भी आई कैन हेल्प, ठीक है। और होमवर्क कैसे करना है या तो अभी कमेंट्स में साथ साथ बनाते जाओ।
I am sorry, या तो अभी कमेंट्स में बनाते जाओ, नहीं तो आप लोग बाद में नोटबुक में लिख के दिखा सकते हो। होमोनिम्स का एक पार्ट है होमोफोन। होमोनिम्स क्या होते हैं? Words that sound alike but have a different meaning. ये मोटे मोटी फैमिली के हेड हैं, उसमें आ गए नीचे दो बच्चे। दो बच्चों में से एक है homophones, एक है होमोग्राफ्स। होमोग्राफ्स क्या होते हैं? Words that are spelled the same but have a different meaning. Words that sounds alike but have a different meaning. तो ये हमारे क्या है, होमोग्राफ्स और homophones दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, होमोनिम्स के अंडर आ जाते हैं। डन। आ जाते हैं अब हमारे दूसरे होमोफोन पे। यार लड़की बहुत ही बीमार नहीं लग रही, मतलब लड़की सुंदर तो दिख रही है बट इसका कलर थोड़ा सा फीका नहीं लग रहा तुमको कि मतलब एकदम से पाउडर पोत दिया उसके मुंह पे, या फिर चौक से हू ऐसे करा हो और पूरे मुंह पे चौक आ गया हो। और बाल्टी, बाल्टी को English में क्या बोलते हैं? बकेट, टब। टब तो यार चौड़ा वाला होता है जिसमें बच्चे नहाते हैं, टब तो नहीं बोलते, बकेट तो बोल सकते हैं, है ना। और लड़की को तो यार गर्ल ही बोलते हैं, वुमन बोल सकते हैं, लेडी बोल सकते हैं, बट यहाँ पर बाल्टी और लड़की का क्या कनेक्शन है? व्हाट्स द कनेक्शन? तो देखें क्या हम आगे फिर चलें, या तुम लोग कमेंट्स में बताना चाहते हो? मैं बता देती हूँ, पेल और पेल, ये पेलने वाला पेल नहीं है, ये पेलने वाला पेल नहीं है, प्लीज वो मत समझना। मैंने बोला था डबल मीनिंग बातें, तो यहाँ पर पी ए I L और पी ए एल ई, तो तुम जो पेल सोच रहे हो वो वाला पेल नहीं है, ये वाला पेल है, ठीक है। पी ए I L यानी कि बाल्टी, पी ए I L माने बाल्टी, पी ए एल ई माने बहुत फीका हो जाना, बहुत ही फीका हो जाना, ठीक है। चलो, A pail is a bucket most often made out of metal or wood with a half circle handle. Generally metal या फिर लकड़ी का जो बाल्टी होता है उसको हम लोग पेल बोलते हैं, ठीक है। और दूसरा पेल होता है जिसका कलर हट जाए, लिटिल और नो पिगमेंट, समथिंग वाइट और नियर वाइट। अब दीदी का चेहरा बिल्कुल सफेद है, नूर ही खत्म हो गया है इनके चेहरे का, तो दीदी का चेहरा कैसा है? पेल, डिस्कलर्ड, ठीक है। He took the pail and went to the tank, but while coming back, his face turned pale. इस तरीके के सेंटेंसेस बताने तुमको, कर सकते हो इतना तो? या तुम लोगों ने बोला था कि मैम spoken चाहिए, spoken चाहिए, मैं सिखा रही हूँ, वीडियोस आपको मिल रही हैं, तो please make best out of it. फायदा उठाओ इन चीजों का। लाइव सेशंस हैं, spoken के रिकॉर्डेड सेशंस हैं, प्लेलिस्ट है, कितना कुछ तो मिल रहा है। अभी भी नहीं होगा ना तो मतलब देख लो फिर कैसे काम चलेगा।
He took the pail and went to the tank, but while coming back his face turned pale. ठीक है, वो लेकर गया पेल को, यानी कि बाल्टी को, वापस आते वक्त पानी भरते हुए उसका चेहरा पेल हो गया, फीका पड़ गया। ठीक है, चलो नेक्स्ट है हमारा, ओहो काफी अच्छा लग रहा है। एक है, एक लड़की ने एक ड्रेस पहन रखी है मैचिंग पर्स के साथ, जैसे तुम्हारी मम्मी रेड साड़ी पहनेंगी तो रेड ही उसके साथ पर्स लेके जाएँगी, रेड ही स्लीपर, रेड ही नेल पेंट, और कुछ लड़कियों का बस चले तो मतलब बाल भी रेड कर लें, इतना मैचिंग पसंद है उनको। ठीक है, लड़के भी करते हैं यार, लड़कियों की बात नहीं है, लड़के भी बालों में कलर वही करवा लेते कभी कभी जो वो पहनते हैं। बहुत बहुत सारी चीजें हैं। तो दीदी ने क्या कर रखा है, दीदी ने सेम कपड़े पहन रखे हैं और दूसरी तरफ एक और दीदी इस वाली दीदी की तारीफ कर रही है। क्या बोलेंगे? होटल में जाते हो जब, या फिर किसी रेस्टोरेंट में जाते हो कुछ खाने के लिए, होटल के रेस्टोरेंट में जाते हो आई मीन, तो वहाँ पर बोलते हैं ना कि सर ये आपके लिए कॉम्प्लीमेंट्री है, सर ये आपके लिए कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी कि खाने के साथ ना सौंफ मुफ्त में आई है, देते थोड़ी सी ही है बट खाने के साथ सौंफ मुफ्त आई है। तो यहाँ पर मतलब तुमको क्या लग रहा है कि कुछ मुफ्त में मिल रहा है क्या? कुछ मुफ्त में मिल रहा है क्या? जल्दी से कमेंट्स में बता दो, फटाफट से बता दो, कुछ कॉम्प्लीमेंट्री दिख रहा है क्या? हाँ कॉम्प्लीमेंट्री दिख रहा है हमको। एक होता है कॉम्प्लीमेंट और एक होता है कॉम्प्लीमेंट। अरे मैम सेम ही तो है कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट, बट मतलब अलग है। यह उनके लिए एक तारीफ है, वह महा वह एक महान जोड़ी बनाते हैं, उनके व्यक्तित्व एक दूसरे को पूर्ण पूरक है, यानी कि अब ये है हमारा कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, और ये वाला है कॉम्प्लीमेंट। एक सेकेंड, ये वाला कॉम्प्लीमेंट है प्रशंसा, ये वाला कॉम्प्लीमेंट है कंप्लीटिंग ब्रिंग्स परफेक्शन। इतना समझ आया? ये वाला जो कॉम्प्लीमेंट है ये है प्रशंसा। यार तू तो बहुत ही बढ़िया दिख रही है, कहाँ से लेकर आई थी ये कुर्ता, है? ये तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो ये हो गया कॉम्प्लीमेंट, और ये हमारा है कॉम्प्लीमेंट ई वाला, ठीक है। ये क्या होता है कि हम लोगों ने मैचिंग मैचिंग पहन लिया, ये इसके साथ आया है, ये इन दोनों को पूरा कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है, ठीक है। चलो चलते हैं आगे।
हाँ यार एक लड़का, एक छोटा सा क्यूट सा लड़का एक लड़की को रोज या फिर कोई फ्लावर दे रहा है और दूसरी तरफ सब लोग यस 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 कह रहे हैं और एक लड़की अलग से नो कह रही है। क्या दिख रहा है, क्या लगता है तुमको? व्हाट डू यू थिंक कि क्या है ये? जल्दी से बता दो कमेंट सेक्शन में कि मैम ये हमको ऐसा कुछ लग रहा है। व्हाट डू यू से कि ये क्या लग रहा है? एग्जैक्टली, ये क्या है कि यार मैं ना तेरा फूल एक्सेप्ट कर लूंगी बट मुझे तो गोलगप्पे खिला दियो, मैं तेरा फूल एक्सेप्ट कर लूंगी तो मुझे गोलगप्पे खिला दियो। और यहाँ पर सब लोग यस बोल रहे हैं एक्सेप्ट दिस लेडी। ये एक लड़की एकदम रेबेलियन बन गई है कि भाई मैं तो कुछ नहीं मान, जा नहीं माननी तेरी बात, क्या कर लेगा। तो ये क्या है, except this, everyone said yes, she accepted a flower from that boy. ठीक है, एक्सेप्ट एंड एक्सेप्ट, मैंने तुम्हारे तोहफे के अलावा सबके तोहफे स्वीकार कर लिए। I have accepted all the gifts except yours. क्यों, उसने कुछ अच्छा नहीं दिया था? तो एक्सेप्ट मतलब स्वीकारना, एक्सेप्ट ई एक्स सी ई पी टी मतलब तुम्हारे सिवा मैंने सबके तोहफे स्वीकार लिए। एक्सेप्ट और एक्सेप्ट का फर्क समझ आया? ये वाला एक्सेप्ट स्वीकार करना, ये वाला एक्सेप्ट के अलावा। Ram accepted his marks except, Ram accepted all the subjects except maths. Ram accepted all the subjects except maths. उसको मैथ्स नहीं पसंद था, मैथ्स को छोड़कर उसने सारे सब्जेक्ट्स को स्वीकार लिया। क्लियर है यार? कमेंट्स में ना मुझे प्लीज फीडबैक दे दिया करो कि मैम क्लास ऐसी है वैसी है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, और सजेशन देना हो तो वो भी दे सकते हो कि मैम आप ना ये भी चीज़ ऐड कर दो क्लास में, क्लास और बढ़िया जाएगी, या फिर आपको कुछ नया चाहिए हो तो आप लोग ये चीज़ें कमेंट्स में बता सकते हो। और अगर आपको लिटरेचर चाहिए तो मेक श्योर कि इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आप लोग ड्रॉप कर दें अपना मैसेज कि मैम लिटरेचर लाइए। ठीक है, मुझे कैसे पता चलेगा कि आप क्या चाह रहे हो। Make sure you mention it in the comment section. Next है यार, एक बच्चे को चोट लग गई है एक पैर में, एक बच्चे का पैर सीधा है बट उसके यहाँ पर दिखा रहे हैं। हील और हील से कुछ समझ आ रहा है? हील और हील से कुछ समझ आ रहा है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
बता दीजिए जल्दी। चलो, एक है हील और एक है heel. If the heel breaks, you might fall. However, your injuries will heal over time. अगर आपके जूते की एड़ी टूट जाए, ये वाली एड़ी होती है एच डबल ई एल, और ये वाला हील होता है ठीक होना। एच डबल ई एल यानी कि टूट जाना, अ, ए एड़ी वाला मतलब एड़ी यानी कि टूट, एड़ी होती है H double E L. H E A L होता है आपका क्या होता है, ठीक हो जाना। एच डबल ई एल एड़ी, एच ई ए एल चोट ठीक हो जाएँगी, यानी कि ठीक हो जाना चोट का। इतना क्लियर है? कोई दिक्कत है यहाँ तक तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो फटाफट से। कोई भी प्रॉब्लम है तो छोटी सी प्रॉब्लम भी जल्दी से बता दो कमेंट्स में क्विकली। चलें फिर आगे, चलो आ जाते हैं आगे। यार ये तो चार चार चीजें हैं, ये तो मैंने तुमको अभी बताया था, जस्ट अभी बताया था, ये भी मैंने बताया, ये भी बताया, ये तो अभी मैंने स्टार्टिंग में ऐसे करके बताया था ना। क्या है ये, जल्दी से बताओ फटाफट से, क्विकली बच्चे बता देंगे। किसी को भी नहीं आता क्या? इतनी कंफ्यूजन, इतना केओस क्यों? जल्दी। आंसर है वो, ये वाला बेंड योर हेड है बाव, ये वाला है सर पे लगाने वाला बो, ये वाला भी बो है, सब के सभी बो हैं, चारों बो हैं, बट इसको बो बोलते हैं, इसको बो बोलते हैं। A not, uh, a weapon for shooting arrows. A bow is a curved piece of wood that is held in shape by a tight string. ये हमारा बो है, ये बाव है, ये क्या है, बाव। ये क्या है इसका ये वाला पार्ट, बो, ये वाला भी बो है। एक सेकेंड, ठीक है। He bowed down to take the bow, वो झुका बो को लेने के लिए या फिर इस बो को लेने के लिए, ठीक है। सॉर्टेड। कुछ नया सीखने को मिल रहा है, मिल रहा है तो बता दो। और यार, अ, मैंने ना देखा है कि लाइव सेशंस में बच्चे तो बहुत आते हैं, बट मतलब लाइक्स नहीं आते, कमेंट्स नहीं आते, ये तो जज्बात बदल गए, बात बदल गए, सब बदल गया। ऐसे कैसे चलेगा बताओ? तुम लोगों की डिमांड पे इतनी मेहनत करी जाती हो, तुम लोग मतलब जवाब भी नहीं दे रहे। मैं मांग नहीं रही कुछ भी, बट अगर सेशन अच्छा लग रहा है, तुम पर्सनली बताते हो कि सेशन अच्छे, तो कमेंट्स में भी बताओ, लाइक करो, सब्सक्राइब तो यार करना ही चाहिए ताकि ऐसी वीडियोस मिस ना हो जाए, ठीक है। तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। आ जाते हैं आगे।
एक तरफ तो मुझे आई गेस कुछ नहीं, ये गाय तो नहीं है। क्या लग रहा है तुमको? ये क्या है? ये तो आटा है पक्का, ये तो गूंदा हुआ आटा है, ये तो पक्का गूंथा हुआ आटा है। तुम्हारे यहाँ क्या बोलते हैं, गूंदा हुआ या गूंथा हुआ आटा? मतलब जो ऐसे ऐसे करके आटा मलते हैं, मला हुआ आटा। ये क्या है? गाय है या फिर डियर है या फिर डियर का बेबी है, क्या है? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताएंगे फटाफट, क्विकली। मैं बता देती हूँ, डो एंड डो। ये वाला जो डो है ये डियर का फीमेल वर्जन है। फीमेल डियर को हम लोग डो बोलते हैं। हम लोग डियर डियर ही करते रहते हैं, चाहे फीमेल हो चाहे मेल हो, बट उसका नाम अलग होता है। ये है डो। दूसरा है डो, गूथा हुआ आटा। दूसरा क्या है? गूथा हुआ आटा। इतना सबको क्लियर है? <clears throat> आई एम सॉरी, इतना सबको क्लियर है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता देंगे कि मैम क्लियर है अच्छे से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो आ जाते हैं आगे। कहानियां पढ़ने का किसको शौक है? कहानियां पढ़ने का किसको शौक है? कहानियां पढ़ने का किसको शौक है? कितनी देर से पूछ रही हूँ यार। कहानी यानी कि tale, T A L E, tale, कहानी। यार ये तो पूंछ है, ये तो पूंछ है, अब पता नहीं किसकी है, बट इसको हम लोग बोलेंगे T A I L, T A I L, tale, T A I L, tale. दूसरा T A L E, tale, दोनों टेल हैं। ये आज का लास्ट है, पक्का लास्ट है। जल्दी से बताओ ये क्या है। कद्दूकस तो करते होगे यार, प्याज घिसना, टमाटर, गाजर के हलवे के लिए गाजर घिसना होता है, सब घिसते ही रहते हो, मतलब सब घिस रहा है, है ना, सब घिस रहा है, दिमाग घिस रहा है, एनर्जी घिस रही है, उम्र घिस रही है, सब घिसे ही जा रहा है, है ना। ठीक है यार, घिस रहा है तो बताने में क्या जा रहा है, जा रहा है तो जा रहा है। तो जब भी हम लोग कोई चीज घिसते हैं उसको ग्रेट बोलते हैं, G R A T E, grate. और ये जो टूल है इसको ग्रेटर बोलते हैं, G R A T E R. और ये वाला ग्रेट है G R E E, G R E A T, great. फर्क तो नहीं लगा बट मतलब में बहुत फर्क है। तो आज का टास्क क्या है कि आपको इस वीडियो को दोबारा देख के एक बार homophones लिखने हैं, क्योंकि मुझे पता है तुम लोगों ने नोटबुक नहीं बनाई है, which is not a good thing, but still आपका होमवर्क है कि आप लोगों को सेंटेंसेस बनाने हैं इन homophones पे। सिर्फ एक Sentence बनाना है एक होमोफोन का, मतलब जैसे बो और बाओ है तो दो सेंटेंसेस टोटल, ठीक है, एक Sentence एक होमोफोन का।
ठीक है, ये हो गया। और होमवर्क आप कहाँ भेज सकते हो? टेलीग्राम पे we have our group English with Radhika Ma'am, English with Radhika Ma'am. और Padh Ke To Dekh का भी एक हमारा टेलीग्राम चैनल है, सो उसको सब्सक्राइब कर लो सो दैट आपके इंपॉर्टेंट डिटेल्स मिस ना हो। सॉर्टेड? सेशन कैसा लगा मुझे एक बार कमेंट्स में बता देना। Till next class, bye bye बच्चों, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।